टाटा को एक्सपेरिमेंट के मामले में मानना पड़ेगा। tata punch ev के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। उस गाड़ी के अंदर क्या क्या चेंजेस हैं जो देखने के लिए मिल रहे हैं हमें। पहले गाड़ी को देखने के लिए लग रहा था कि बाहर से बिल्कुल सेम होगी, जो कि है गाड़ी, कुछ कुछ कॉस्मेटिक चेंज है, जैसे गाड़ी के अलॉयस में थोड़ा चेंज है। अगर इंटीरियर की बात करें तो पहले गाड़ी बिल्कुल सेम दिख रही थी जैसी उसकी रेंडर्स लीक्स आ रहे थे, लेकिन जैसे जैसे गाड़ी के और लीक्स आने लगे हैरान करना चालू कर दिया है tata punch ev ने। क्या क्या चेंजेस आने वाले हैं, आपको प्रीमियम फील आने वाली है जितनी भी गाड़ियाँ आप लोगे टाटा की तरफ से। टाटा ये धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें चेंजेस कर रहा है अपनी गाड़ियों के अंदर। सारा कुछ बात करने वाले हैं इस वाली वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना। जो इस यूट्यूब चैनल पे नए हो आप यहाँ तक वीडियो देखिए तो यार सब्सक्राइब करके जरूर चलो और एंड तक जरूर देखना। tata punch ev के अंदर क्या क्या चेंजेस आने वाले हैं। सबसे पहले इस गाड़ी के अंदर लीक्स आ रहे थे कि गाड़ी का पूरा इंटीरियर जो अंदर से पूरा सेम रहने वाला है, लेकिन नहीं, धीरे धीरे जैसे चेंजेस होते हैं पता चलता है इसका स्टीयरिंग व्हील तो पहले जैसा है, लेकिन जो गियर बॉक्स है वहाँ पे चेंजेस हैं। वहाँ पे एक डायल आपको दे के रखा है, जैसे स्पोर्ट्स मोड, नॉर्मल मोड, इस तरह का आपको पूरा आप गियर बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन जैसे जैसे और इस गाड़ी के लीक्स आए, टाटा कर्व आपको दिखाए थे ऑटो एक्सपो में, तो वही कॉन्सेप्ट आपको पता है नेक्सॉन के अंदर आने वाला है, यानी टू स्पोक जो स्टीयरिंग व्हील है इस गाड़ी के अंदर आ रहा था नेक्सॉन के अंदर, अभी आने वाला है जो फेस लिफ्ट वर्जन आने वाली है। लेकिन tata punch ev के अंदर भी वही सेम आपको देखने के लिए मिल जाएगा, वही पूरा गियर बॉक्स कंसोल है जो देखने के लिए मिलेगा जो अभी टाटा यूज़ कर रही है। और दूसरा आपको स्टीयरिंग व्हील वही टाटा का आपको tata punch ev के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। धीरे धीरे मतलब अपनी सारी गाड़ियों में ये चीज़ें यूज़ करने वाले, क्योंकि यार इतना अच्छा स्टीयरिंग व्हील बनाया तो क्यों ना यूज़ करे। तो ये टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे गाड़ी के अंदर जो फ्रंट में आपको चार्जिंग इस गाड़ी का देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि बहुत सारी इसकी स्ट्रॉन्ग लीक्स आई हैं। तो चार्जिंग आपको फ्रंट बम्पर पे आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि टाटा के पहली गाड़ी के अंदर ऐसा हो रहा है कि आपको फ्रंट में ये चीज़ें देखने के लिए मिलेगी। अगर हम इस गाड़ी की पावर की बात करें कि ये कितने किलोमीटर की रेंज के अंडर में आने वाली है, तो ये इसकी जो रेंज आएगी वो ढाई सौ से ढाई सौ से तीन सौ बीस किलोमीटर के बीच में इसकी जो रेंज है वो रहने वाली है। वो अलग अलग मोड्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप स्पोर्ट्स मोड यूज़ कर रहे हैं, इकॉनमी कर रहे हो या नॉर्मल जो भी है वो यूज़ कर रहे हो, तो ये आपको ढाई सौ से तीन सौ बीस किलोमीटर के बीच में गाड़ी की पूरी रेंज रहने वाली है। कुछ स्पाई शॉट के अंदर ये भी आया कि गाड़ी के अंदर आपको सवा दस इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल सकता है, जो कि अभी नेक्सॉन के अंदर आने वाला है। और कुछ लीक्स ये भी है कि वही आपको सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो देखने के लिए मिलेगा। तो ये अभी यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन है कि कौन सा आपको देखने के लिए मिल सकता है। अगर ये पंच ईवी के अगर हम प्राइस की बात करें तो कितना प्राइस इस गाड़ी का रहने वाला है। इस गाड़ी का जो प्राइस है वो दस लाख से शुरू हो जाएगा, दस लाख से तेरह चौदह लाख तक अलग अलग वेरिएंट्स के हिसाब से जाने वाला है। एक मेरे को देखो यहाँ पे मैं लास्ट में ये कहना चाहूँगा आपसे, जो इसकी अलग अलग ये लीक्स आ रही है, मेरे हिसाब से लगता है कि जो निचले वाले वेरिएंट्स होंगे उस गाड़ी के, जैसे कम रेंज वाले वेरिएंट्स होंगे, उनके अंदर शायद नॉर्मल स्टीयरिंग व्हील आ सकता है।
या नॉर्मल आपको सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने के लिए मिल सकता है। तो और जो अपर वेरिएंट्स होंगे उनके अंदर वो फीचर ऐड और करे जाएंगे ताकि गाड़ी की उनकी सेल्स ज़्यादा हो, उस हिसाब से मेरे को लग रहा है। लेकिन कुछ भी हो सकता है, वो चीज़ें जब लॉन्च होगी गाड़ी तभी ये चीज़ें कंफर्म होंगी। लॉन्च कब है इस गाड़ी का मैं आपको बता देता हूँ। लॉन्च इस गाड़ी का फेस्टिव सीजन के अंदर होने वाला है, यानी दिवाली के आसपास ही होने वाला है। नेक्सॉन का भी मिड सितंबर में होने वाला है, तो उसी के लगभग आसपास में ये गाड़ी भी लॉन्च हो जाएगी। अगर हम कुछ माइलस्टोन की बात करें तो रिसेंटली एक रिपोर्ट के हिसाब से टाटा ने अभी तक एक लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ हैं जो सेल कर दी हैं अपनी ईवी के अंदर, तो ये बहुत बड़ा माइलस्टोन है। जैसे उन्होंने ईवी लॉन्च करी थी, पाँच साल के अंदर उन्होंने दस हज़ार गाड़ियाँ बेची और नेक्स्ट उससे पंद्रह महीने बाद उन्होंने लगभग चवालीस हज़ार गाड़ियाँ बेच दी और लास्ट में उन्होंने पचास हज़ार जो गाड़ियाँ हैं अपनी नौ मंथ्स के अंदर बेच दी। तो इतनी उन्होंने गाड़ियाँ भाई, इतनी ज़्यादा उनकी गाड़ी मतलब सेल्स है ईवी के अंदर धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तो यही है गाइस कुछ, I hope आपको वीडियो अच्छी लगे, आपको समझ में आ गया होगा ईवी के अंदर क्या क्या चेंजेस आने वाले हैं पंच के अंदर और नेक्सॉन, मतलब पूरा जो टाटा अपना लाइनअप लेके आ रहा है भाई एकदम बूम करने वाला है वो इस साल, तो इस साल और नेक्स्ट ईयर पूरा बूम करने वाला है। बाकी आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, और आप इस यूट्यूब चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और मिलते हैं आपसे एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। सब्सक्राइब करके जरूर जाना और इंस्टा को भी फॉलो कर लेना, विनांच अंडरस्कोर वन, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे के रखिए। ओके टाटा बाय बाय, जय हिंद।